वैसे तो साइको सीरियल किलर की कहानी बॉलिवुड के लिए बिल्कुल नहीं नहीं है लेकिन नेट्फिक्स इंडिया ने पहली बार ऐसा कुछ ट्राय किया है आज के इस वीडियो में हम सस्पेंस टिलर का स्पोईलर ना बताते हुए रिव्यू देने वाले हैं नेट्फिक्स पर रिलीज हुई मिसेस सीरियल किलर मूवी की तो इसका रिव्यू देखने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखें ये स्टोरी है उत्राखन के एक चोटे से शहर की इस शहर में अचानक एक साथ हुए छह मर्डर की वज़े से पूरा शहर काप उठता है जैसे की हर सीरियल किलर का मर्डर करने का अपना एक तरीका होता है एक खुद का पैटर होता है इसे मर्डर में भी सेम पैटरन था ये साइको किलर कुवारी प्रेगनन लड़कियों को पकड़ कर उनको मार देता था और उनके पैट में जो बच्चा होता है उसको एक बॉटल में भरके रखता था अब ये किलर कौन था और वो ऐसा क्यों कर रहा था और क्या उसको पकड़ने में पुलिस कामियाब होती है या नहीं ये जानने के लिए आपको ये फिल्म देखनी होगी अब देखते है इस मुवी की ब्राइट साइड इस मुवी का लोकेशन बढ़िया है पहाड़ी एरिया होने के वज़े से फिल्म देखने में बहुत मज़ा आता है वैसे तो इस मुवी में गिन के पाची केरेक्टर से भोकाल और उरी जैसे बढ़िया प्रदर्शन के बाद मोहित रहना से ओडियन्स की बहुत उम्मीदे थी और इस फिल्म में इंस्पेक्टर इम्रान का रोल निभा कर वो हमारे उम्मीद पर खरे उतर आए जैकलीन ने भी अपना रोल अच्छे से निभाया है लेकिन हमेशा की तरह पूरे शो का क्रेडिट मनोज वाचपई के लाजवाब आक्टिन ने ही ले लिया है अब जानते हैं इस फिल्म की डाउनसाइड जब भी नेटफलिक्स इंडिया कुछ नया करने का ट्राय करता है तो उसमें उनसे कुछ ना कुछ तो छूटी जाता है इस मूवी के बारे में भी ऐसे ही हुआ है इस मूवी की स्टोरी लाइन तो अच्छी है लेकिन उसके execution में कुछ ऐसी कमिया नजराती है बहुत जगा पे unwanted twist देने का प्रयास किया गया है कुछ scene तो ऐसे है कि अगर उसको बढ़िया effects और execution का साथ मिल जाता तो शायत ये और बहतरिन फिल्म हो जाती कुछ-कुछ scene में गलत background music देखे अच्छ-च्छ scene को खराब किया गया है इससे अच्छा तो simple तरीके से भी दिखाते तो भी बात बन जाती जाकलिन की acting अच्छी है लेकिन उसका हिंदी का उच्छा रण आपको बहुत irritate कर देगा जाकलिन की जगह पे कौनसी actress को लेना चाहिए आपको क्या लगता है आप हमें comment करके जरूर बताईए overall पौने दो घंटे की ये movie आप Netflix पे देख सकते हैं इस film में कोई adult content नहीं है तो आप इसे अपने family के साथ भी देख सकते हैं आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये comment में जरूर बताना अगर आपको ऐसे ही नई फिल्मों के बारे में जानकरी चाहिए तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद